मनुष्य के दैनिक जीवन के अंदर अक्सर ऐसे विभिन्न तरह के मुहावरों का प्रयोग होता रहता है, जो अनेक तरह की परीक्षाओं के अंदर बार बार पूछे जाते हैं, जिसके कारण से vakya बड़े ही सुंदर व रोचक बनते जाते हैं। और आज का हमारा मुहावरा है nani yaad aana, यानी आज हम इस वीडियो के अंदर nani yaad aana muhavare का अर्थ है और इस मुहावरे के vakya प्रयोग के बारे में जानेंगे, तो वीडियो को पूरा देखें। सबसे पहले हम जान लेते हैं कि nani yaad aana muhavare का अर्थ क्या होता है। यानी इस मुहावरे का अर्थ होता है बहुत अधिक घबरा जाना। दोस्तों, जब भी कोई व्यक्ति किसी मुसीबत में होता है तब उस व्यक्ति को अपनी माँ याद आ जाती है, पर जब कभी मुसीबत बड़ी होती है तब वह व्यक्ति अपनी माँ को याद न कर कर अपनी माँ की माँ को याद करता है, जिसके कारण से उसे लगता है कि माँ की माँ यानी नानी इस मुसीबत से छुटकारा दिला देगी, क्योंकि मुसीबत इतनी बड़ी है कि वह व्यक्ति इतना अधिक घबरा जाता है कि अपनी नानी को ही याद करने लग जाता है। इस कारण से ही nani yaad aana muhavare का अर्थ बहुत अधिक घबरा जाना होता है। और जहां पर बहुत अधिक घबरा जाने की बात होती है वहीं इस मुहावरे का vakya प्रयोग किया जाता है। nani yaad aana muhavare का vakya प्रयोग। पहला vakya प्रयोग, चोरी करते हुए पकड़े जाने के कारण रामू को इतनी मार पड़ी कि उसे नानी याद आ गई। दूसरा vakya प्रयोग, जब पिताजी को पता चला कि बेटा शराब पीता है तो उन्होंने बेटे को इतना मारा कि उसे नानी याद आ गई। तीसरा vakya प्रयोग, रात को रास्ते से जाते जब रमेश ने डरावनी आवाज सुनी तो उसे नानी याद आ गई। चौथा vakya प्रयोग, राहुल उन गुंडों के साथ मजाक कर रहा था जिसके कारण से उन गुंडों ने उसे इतना पीटा कि उसे नानी याद आ गई। पांचवा vakya प्रयोग, खून करने के कारण पुलिस ने हत्यारे को इतना टॉर्चर किया कि उसे नानी याद आ गई। छठा vakya प्रयोग, अंधेरे में ख्यालचंद ने सफेद कपड़े पहने अपने भाई को देखा तो डर के मारे उसे नानी याद आ गई। सातवां vakya प्रयोग, पहलवान ने जब राजेश को पकड़ पकड़ कर पीटा तो उसे नानी याद आ गई।
दोस्तों, इस तरह से nani yaad aana मुहावरे का वाक्य प्रयोग किया जाता है। अगर आप इस मुहावरे के बारे में किसी भी प्रकार का प्रश्न पूछना चाहते हैं तो आप अपना प्रश्न कमेंट बॉक्स में रख सकते हैं। इसके अलावा अगर आप विभिन्न तरह के मुहावरों के बारे में और अधिक जानकारी चाहते हैं तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि अगले विभिन्न तरह के वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास समय पर पहुंच सके और आप अनेक तरह के मुहावरों के बारे में ज्ञान हासिल कर सकें। तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें।